Hello my dear students and my viewers, welcome back to my YouTube channel Nitin Pathshala. तो आपकी इस पाठशाला में मैं नितिन एक बार फिर से एक नए कॉन्सेप्ट के साथ आया हूँ। सो, आज मैं आपको sector of the Indian economy के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, जो इकोनॉमिक्स का सेकंड चैप्टर है सोशल साइंस में टेंथ क्लास। तो ये बहुत ही आपके लिए इंटरेस्टेड होने वाला है ये वीडियो, क्योंकि मैं इसमें आपको पहले इंट्रोडक्शन बताऊंगा कि सेक्टर ऑफ यानी एनी किसी भी सेक्टर में आप अगर इकोनॉमी की बात करेंगे तो वो उस, उसको हम किस तरीके से समझ सकते हैं, याद कर सकते हैं, या कितने पार्ट्स होते हैं किसी भी इकोनॉमी को समझने के लिए। मैं पहले इंट्रोडक्शन बताऊंगा इस वीडियो में। तो इससे पहले मेरी जो वीडियोज़ हैं वो आपको मैंने बताया था रिसोर्सेज के बारे में, ज्योग्राफी का जो फर्स्ट चैप्टर है उसकी मेरी कुछ वीडियोज़ हैं वो ज़रूर देखिएगा अगर आपको अपनी ज्योग्राफी स्ट्रॉन्ग करनी है सोशल साइंस में। और इकोनॉमिक्स में जो आपका फर्स्ट चैप्टर डेवलपमेंट है उसके बारे में भी मैंने आपको बहुत अच्छी वीडियो बनाई है, तो उसमें भी आपका बेसिक कंप्लीट होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करिएगा और नीडी जो स्टूडेंट हैं जिन्हें आवश्यकता है उनको ज़रूर आप शेयर करिएगा। तो लेट बी स्टार्ट। तो टॉपिक का नाम है आपका sectors of the Indian economy. Actually Indian economy मैंने इस ये चैप्टर इसलिए लिया है कि हम ज़्यादातर Indian economy को बेसिक पॉइंट्स को लेकर के समझेंगे। लेकिन अगर हम बात करें, if we are talking about the any kind of the economy of any country, so उसको हम कैसे समझ सकते हैं या देख सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो अगर हम बात करें शॉर्ट फॉर्म में, मैं देखिए बता रहा हूँ, एस ई मैं आपको बता रहा हूँ, सॉरी एस ई, एस से आपका सेक्टर है, इसे याद करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, एस ई, ठीक है ना, और is equal to P S T. आप इस फॉर्मूले को याद कर लीजिएगा, ये मैंने आपके लिए बनाया है, ये शॉर्ट वे है, शॉर्ट ट्रिक है याद करने की। इसमें टी और लगा लीजिए और इसमें थ्री पावर कर दीजिए, set S E T set की power three, on the power of three P S T. अब आप इसको देख लीजिए, ये टाइप्स या काइंड्स आप बोल सकते हैं। टाइप्स मैंने यहाँ पे बताया है कि जो sectors ऑफ द economy है वो तीन तरीके के सेक्टर्स हैं, राइट, समझने के लिए। तो कितने तरीके के? तीन, फर्स्ट, सेकंड और थ्री। अब इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, तो प्लीज़ ज़रा कंसीडर करते हैं इसके बारे में। तो थ्री टाइप्स ऑफ इकोनॉमी यानी सेक्टर ऑफ इकोनॉमी कितने हैं? थ्री टाइप्स की। टी से टाइप, ई से आपका इकोनॉमी और एस से आपका सेक्टर्स। तो ये मैंने आपको कर दिया है, एस से सेक्टर यहाँ पे वन कर दे रहा हूँ मैं आपको, और टू से आपका इकोनॉमी और टी से टाइप है। अब पीएसटी के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं, क्या है पीएसटी। तो पी से आपका primary, primary sector, ओके, और एस से हम बात करते हैं secondary sector, and T से हम बात करते हैं वेरी इंपॉर्टेंट, जो आजकल इसी में ज़्यादा गवर्नमेंट ज़्यादा ध्यान दे रही है, tertiary sector, राइट। तो पी एस टी तीन तरीके से जो हमारा जो economy का सेक्टर है ये वर्क कर रहा है और ये आपस में कोलैबोरेट है, यानी इसका कोलैबोरेशन है, आपस में ये मिल करके काम करता है, तब किसी भी देश की जो economy है वो क्या कर पाती है, वर्किंग में आ पाती है। तो वन बाय वन हम स्टेप जानने की कोशिश करेंगे। ए सेक्शन है, ये बी, ये सी। तो आइए देखते हैं primary sector में कौन-कौन सा वर्क हम करते हैं और उसके एग्जाम्पल्स क्या हैं। फिर मैं तीनों को मर्ज करूंगा, secondary sector में क्या है और tertiary sector में क्या है, राइट। इसे नोट कर लीजिएगा। आगे देखिए, अ, अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ तीन sectors हैं। देखिए, पहला सेक्टर आपका मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, ये आपका primary हो गया, ओके। फिर हम इधर बढ़ेंगे, वो हमारा क्या हो जाएगा, secondary sector, और ला-, लास्ट हमारा सॉरी tertiary sectors. तो ये किस तरीके से वर्क करता है ये हम देखेंगे, तो पहले समझ लेते हैं। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपका जो sectors हैं वो तीन तरीके के हैं। तो primary में अगर हम बात करते हैं, यानी फर्स्ट स्टेज जो है, जो यानी वो लोग जो इस स्टेज पर क्या है, शामिल हैं और economy में असिस्ट करते हैं, सहयोग देते हैं, तो वो कौन लोग हैं। तो इसमें ज़्यादातर अगर हम बात कर रहे हैं नेचुरल या नेचर से जो जुड़े लोग हैं, राइट। जैसा फार्मिंग आपका हो गया, क्या हो गया आपका, फार्मिंग। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, फार्मिंग, थोड़ा मैं यहाँ पे वो भी बना दे रहा हूँ आपको ताकि ध्यान रहे, पिक से थोड़ा याद भी हो जाता है। Different types of the crops cultivation जो होता है फार्मिंग का वर्क है आपका। अगर हम बात कर रहे हैं फार्मिंग के अलावा फिशिंग, देखिए नेचर से जुड़े हैं, ये ध्यान रखिएगा। अभी मैं इसमें मेंशन भी कर दूंगा ताकि आप उसको मगअप कर सकें। So must be consider about it. Farming, fishing, आपका थर्ड आप माइनिंग, माइनिंग के जो भी रॉ मटेरियल निकलते हैं in a form of raw material, okay. इसके बाद हम अगर बात करें, फार्मिंग हो गया, फिशिंग हो गया आपका, रॉ मटेरियल्स हो गए आपके किस रूप में, माइनिंग के रूप में, ठीक है। तो अभी पह-, पहले तो ये तीन मैंने आपको ये बता दिए मैंने। और जो नेचुरल अगर हम बात करें, अ, primary में, तो ये वो लोग हैं जो नेचर से डायरेक्टली, अ, गुड्स को प्राप्त करते हैं या रॉ मटेरियल के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। थोड़ी माफ़ कीजिएगा, डिस्टर्बेंस आ रही है थोड़ा, तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो मटेरियल की हम बात कर रहे हैं, तो देखिए फिशिंग की हमने देख ली, फिशिंग यानी डायरेक्टली, अ, जो, तो अब मैंने आपको ये तीन डायग्राम बनाए हैं, उस तीन डायग्राम के माध्यम से हम, अ, sector of the economy, Indian economy या किसी भी economy के बारे में अगर हमें समझना हो तो इस माध्यम से समझ सकते हैं। बहुत ही ईजी वे में आपको बताया है। फार्मिंग की हम बात कर रहे हैं, यानी जो भी क्रॉपिंग फील्ड से जुड़ा हुआ है, जो, अ, वीट, राइस या किसी भी तरीके की क्रॉप्स को, अ, वो प्लगिंग कर रहा है, कल्टीवेट कर रहा है और, अ, economy में वो सहयोग दे रहा है, तो primary sector में आने वाले वो सभी लोग जो फार्मर्स हैं, राइट। इसके बाद हम फिशिंग की बात कर रहे हैं, वो सभी लोग फिशर्स जो फिशिंग करते हैं, जो, और ये ज़्यादातर आपके कोस्टल एरिया जो है, अगर हम इंडिया की बात करें तो वही कोस्टल एरिया जहाँ पे समुद्री भाग है, भूभाग है, वो वहाँ पे ज़्यादातर, जैसे सपोज आप कोलकाता में देख लीजिए, इधर आपका कोस्टल एरिया, केरला आपका हुआ, आपका मुंबई, ये सारे एरिया, तो फिशिंग का वो जो वर्क करते हैं वो भी primary sector में है। माइनिंग से जो जुड़े हुए लोग हैं, जो माइनिंग में वर्क करते हैं, यानी जो ज़मीन के अंदर जो आपके जितने भी हमारे मिनरल, मिनरल्स और न्यूट्रिशंस हैं, और, अ, जो माइनिंग करके जो मेटल्स, जो रॉ मटेरियल्स के रूप में हमें निकाल के देते हैं, जिनको रिफाइन करके आयरन बनता है, जिनको रिफाइन करके स्टील बनता है, जिसको रिफाइन करके आपका गोल्ड बनता है, ये सारी प्रीसियस जो मेटल हैं वो। और डेयरी, डेयरी यानी जो लोग डेयरी का वर्क का मतलब मिल्क प्रोडक्ट से जो, जो लोग जुड़े हुए लोग हैं, ठीक है ना। तो हम ये देख सकते हैं ये सभी एक रॉ मटेरियल के रूप में वर्क कर रहे हैं। किस रूप में वर्क कर रहे हैं? रॉ मटेरियल प्रोवाइड करा रहे हैं। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंटरेस्टेड सब्जेक्ट है ये, और ये बेसिक है। किसी भी economy को अगर हम रन करते हैं तो ये इसका फर्स्ट स्टेज है, ये फर्स्ट स्टेज है ये। आप देखिए, सपोज अगर हम एग्जांपल में फार्मिंग ले लें या वीट ले लेते हैं सपोज, राइट, या मिल्क ले लेते हैं। ओके, कोई सा भी हम जो नेचर से प्राप्त जो रॉ मटेरियल है उसको मैं उस कॉन्सेप्ट को, उस कंटेंट को लेकर के हम चल रहे हैं। और सेकंड जो स्टेज है वो अब आपका आता है मैन्युफैक्चरिंग। क्या आता है आपका? मैन्युफैक्चरिंग, यानी जो मैन्युफैक्चर्स करते हैं। तो मैन्युफैक्चरर्स के लिए मैं आपको थोड़ा सा ये यहाँ पे सिंबलाइज कर देता हूँ, सॉरी, आपका इंडस्ट्री। ओके, आप थोड़ा इससे ध्यान रखिएगा, ये इंडस्ट्री है मैन्युफैक्चरिंग। तो रॉ मटेरियल हमने प्राप्त किया फर्स्ट स्टेज यानी primary सेक्टर से, वीट के रूप में या मिल्क के रूप में। अब जो मैन्युफैक्चरिंग जो कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं, सॉरी, तो वो बिजनेसमैन चाहे वो छोटे लेवल पर हो फार्म या बड़े लेवल पर हो, इंडस्ट्री के लेवल पर हो, तो वो सभी यूनिट्स, चाहे स्मॉल स्केल की यूनिट्स हो या बिग इंडस्ट्री हो, वो क्या करती हैं, वो रॉ मटेरियल्स को इनसे क्या कर लेती हैं, परचेज कर लेती हैं, या ये लोग सेल कर देते हैं। क्या कर देते हैं, sale, S A L E, right. चाहे फार्मिंग की बात करें तो वीट दे दिया हम, और अगर डेयरी प्रोडक्ट की बात करें तो मिल्क दे दिया। अब ये मैन्युफैक्चर जो उनके पास इंडस्ट्री है, सॉल्ट इंडस्ट्री है या आपका, अ, सॉल्ट इंडस्ट्री है। सो, अभी मैंने आपको बताया रॉ मटेरियल्स, तो रॉ मटेरियल्स के रूप में आप फार्मिंग की बात करें तो वीट ले लेते हैं, या डेयरी प्रोडक्ट की बात करें तो हम, अ, मिल्क ले लेते हैं रॉ मटेरियल के रूप में। अब ये रॉ मटेरियल आपका सेकंड यानी सेकंड यूनिट में या सेकंड सेक्टर में आया, जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो होती है आपकी, स्मॉल स्केल पर हो या बिग स्केल पर हो, तो अब ये इन रॉ मटेरियल्स को फॉर्म में चेंज करती है, यानी गुड्स में चेंज करेगी। किस में चेंज कर रही है? गुड्स के रूप में। ये रॉ मटेरियल हो गया, अब ये किस में चेंज हो रही है? गुड्स के रूप में, यानी प्रोडक्ट के रूप में। Is that clear? तो ये रॉ मटेरियल्स हैं हमारे। Different types of the raw material are available in primary sector. You can see that farming, uh, farming, sorry, fishing, mining and dairy product, but in a form of raw material. Now, uh, second unit just, uh, purchase it and they sell it and send to second sectors. So, uh, in form of wheat and milk. So ये गुड्स के रूप में अब इसे चेंज कर रही है, यानी मिल्क अगर प्रोडक्ट है, जैसे यू के आपके, आप देख सकते हैं, आप थैली वाला जो दूध आता है जिसमें मदर डेयरी या इस तरीके से कुछ लिखा होता है, तो वो अपना अपना उनका यूनिट प्रोडक्ट होते हैं। तो इसी तरीके से मैन्युफैक्चरिंग, कोई भी मैन्युफैक्चरिंग हो, वो अपना लेबल लगाती है, उसको तो उसको आप अगर आप उसको देख सकें तो इस तरीके से जो प्रोडक्ट अवेलेबल होते हैं मार्केट में, या वीट है उसका आटा जो बन रहा है फ्लोर के रूप में, यानी वीट का जो आपका उसे मैन्युफैक्चर किया, उसको पीसा, ग्राइंड किया, ग्राइंड करके फ्लोर बना दिया उसका और आटा बना दिया, मैन्युफैक्चर किया, उस पर लेबल लगाया और एक प्रोडक्ट बन गया, यानी एक गुड्स बन गया। ओके, तो सेकंड यूनिट का ये वर्क होता है कि उसको एक प्रोडक्ट या गुड्स का शेप देना है, ठीक है ना। अब पहली यूनिट, सेकंड यूनिट का रोल ख़त्म। अब बात आती है डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है। किसकी बात आती है? डिस्ट्रीब्यूशन की। हमारे पास रॉ मटेरियल है, उसका प्रोडक्शन हो गया, प्रोडक्ट बन गया वो गुड्स के रूप में। अब जो ये मैन्युफैक्चरिंग है, अब यहाँ पे तीसरा रोल शुरू हो रहा है हमारा, टेरिटरी, जिसमें आपका सर्विसेज होता है। क्या होता है? सर्विसेज, राइट। अब सर्विसेज की बात आती है, यानी सुविधाएं, फैसिलिटी। तो डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए हमें सर्विसेज की आवश्यकता होती है, यानी हम अपने प्रोडक्ट को हर अपने कंज्यूमर तक पहुंचा सके, तो उसके लिए हमें सर्विस की ज़रूरत होती है। तो सर्विसेज के लिए हमारा जो टेरिटरी यानी थर्ड जो आपका सेक्टर है वो वर्क करता है। तो जैसे कि आपका, अगर मैं पहले इधर से बता देता हूँ, थोड़ा इधर बाद में मैं आपको बताऊँगा। सर्विसेज में आप मान लीजिए ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्टेशन या ट्रांसपोर्टेशन ही कर देता हूँ आप। ट्रांसपोर्टेशन का जितना भी वर्क आपका अवेलेबल है, ठीक है ना, वो आपका स्टोर रूम्स या स्टोर्स, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, या जिसे हम वेयर हाउस कहते हैं। ओके, आपका पब्लिक फैसिलिटी में आपका बहुत सारे ऐसी और भी फैसिलिटीज़ हैं। ट्रांसपोर्ट हो गया आपका, ट्रांसपोर्टेशन हो गया आपका, स्टोर्स हो गया आपका, अदर सर्विसेज लाइक आपका हो गया पब्लिक, सॉरी पब्लिक कन्वेंस, सॉरी पब्लिक आपका टेलीफोन कर देते हैं, पब्लिक टेलीफोन फैसिलिटी या कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन रहने दीजिए, आप टेलीफोन ही कर लीजिए। और यहाँ पे अदर फैसिलिटीज़, जो भी फैसिलिटी आपकी अदर फैसिलिटी होगी आपकी, ठीक है। ये समझने के लिए वैसे तो बहुत सारी इसमें अगर आप कमेंट्स में अगर आप मुझे बताइएगा, अगर आपको और भी समझना है तो मैं ज़रूर एक वीडियो डाल दूंगा इसके लिए। थोड़ा बस मैं ये हाईलाइट्स आपको बता रहा हूँ कि जैसे कि अब हम बात कर रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन, तो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमें क्या चीज़ चाहिए, ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत है। किसकी ज़रूरत होती है हमारे, ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होती है, राइट। तो ट्रांसपोर्टेशन के लिए हमें क्या चाहिए, थोड़ा मैंने ऐसे ही बना लिया है, उसमें आप थोड़ा माइंड मत करिएगा। ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत है क्योंकि हमारी जो गुड्स हैं वो पब्लिक तक पहुंचनी चाहिए और उसके लिए हमें क्या है, ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो ट्रांसपोर्टेशन से जुड़े हुए जो भी लोग हैं, ठीक है ना, वो क्या है, वो ट्रांसपोर्टेशन यानी टेरिटरी Sectors में वो आते हैं। ट्रांसपोर्टेशन में जैसे टूरिज्म आपका हुआ, तो ये सभी ट्रांसपोर्टेशन आपके सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं और जो आपका प्रोडक्ट है वो लोगों तक, डिस्ट्रीब्यूशन तक या वेयर हाउस तक, यानी स्टोर्स रूम जो होते हैं, वेयर हाउस जिसे हम बोलते हैं, वहाँ पे ये लोग पहुँचाते हैं। फिर वहाँ से आपका होलसेल वाले पे आता है, होलसेलर से आपका रिटेलर पर, रिटेलर से आपका छोटी जो दुकान वाले होते हैं शॉपकीपर्स, उन तक माल पहुँचता है, उनका गुड्स या प्रोडक्ट जो भी आप बना रहे हैं वो। तो इसके अलावा पब्लिक टेलीफोन्स, ये भी फैसिलिटी है। अगर हमारे पास कम्युनिकेशन का साधन नहीं होगा तो हम किसी को गाइड नहीं कर पाएंगे, ठीक है, और या कोई कंप्लेन नहीं कर पाएंगे। अगर हम कंप्लेन कर रहे हैं किसी कस्टमर को, सपोज मान लीजिए, या हमें कोई प्रोडक्ट मंगाना है, आप देख सकते हैं एट द प्रेजेंट टाइम आपको मैं यूनिक एकदम एग्जांपल देता हूँ, जैसे आपका फ्लिपकार्ट हुआ, आपका अमेजन हुआ, ये सारे जितने भी आपके न्यू न्यू ऐप्स हैं ये आपके इसी सर्विसेज में सब आते हैं। तो आप प्रेजेंट टाइम में आप देख सकते हैं आजकल होम मेड, और कोरोना समय में तो जो कोरोना टाइम चल रहा था, तो कोरोना समय में तो आपने देखा ही होगा कि ज़्यादातर जितनी भी डिलीवरी हो रही थी वो घर पर ही होम डिलीवरी दे रहे थे। और अगर ये सुविधा नहीं होती तो देखिए कितनी दिक्कत होती लोगों को। तो हमारे पास टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी को हमने इम्प्रोवाइज़ किया और यानी हमारा जो ये सेक्टर है ये बहुत ही ज़्यादा बूम हुआ, ये सेक्टर हमारा बहुत ज़्यादा बूम हो रहा है, आगे तेज़ी से बढ़ रहा है। ओके, तो इस तरीके से तीनों सेक्टर मिल करके जो आपका मैंने आपको एक बताया था P S T, okay, S E three या सेट भी आप कह सकते हैं, यानी थ्री टाइप की जो इकोनॉमी है आपका, P for primary, S for secondary, T for tertiary, ये आपस में कोऑर्डिनेट करके इस तरीके से इकोनॉमी को चलाते हैं। अब हम बात करते हैं Indian economy की। तो Indian economy के बहुत सारे एग्जाम्पल है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अब मैं इसको थोड़ा एक रिव्यू में दे देता हूँ, पूरा आपको ओवरऑल बता देता हूँ, इसको आप एक बार समझ लीजिए। तो कोई भी कंट्री की जो इकोनॉमी है वो अकेले नहीं चल सकती है, उसको आपस में कैटेगराइज करके आपस में कोलैबोरेट होना पड़ेगा, आपस में उनको क्या करना पड़ेगा, मिल करके काम करना पड़ेगा।
तो किसी भी इकोनॉमी की अगर हम बात कर रहे हैं तो primary sector से, secondary sector से, थर्ड सेक्टर से, तीनों को आपस में कोऑर्डिनेट करके हम किसी भी देश की इकोनॉमी को चला सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे we are talking about the Indian economy, तो वो इसके जो भी एग्जाम्पल होंगे वो अभी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा बहुत ही जल्दी। तो इसको हम समझ लेते हैं। Primary sectors जो भी होता है वो नेचर से यानी नेचुरल रिसोर्सेज से वो जुड़ा हुआ है और वो डायरेक्ट क्या कर रहा है, हमें एक रॉ मटेरियल्स का फॉर्म क्या कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है। फार्मिंग की बात करें तो different types of the crops जो भी होते हैं, जैसे यहाँ पे वीट ले लिया, राइस ले लिया, वो क्या करते हैं अपने secondary सेक्टर को उसको सेल कर देते हैं वो लॉट ऑफ क्वांटिटी में, तो इससे इनका जो इकोनॉमी में सही होगा ये पूरा होता है। इसी तरीके से फिशिंग की बात करते हैं, डेली सेल परचेज होता है यहाँ पे। माइनिंग की बात करते हैं तो ये ज़्यादातर गवर्नमेंट सेक्टर पे आती है बात, माइनिंग सेक्टर की ये बात मैं अगर बात करूँ तो ये गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जितने भी वर्क होते हैं तो ये गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर ये वर्क होता है और वो उसको मैन्युफैक्चर करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है। जैसे रॉ मटेरियल में आपने आयरन, ठीक है, आपने टाटा इंडस्ट्री का आपने सुना ही होगा नाम, तो एक good example for that. Dairy product वो मैंने आपको बता दिया, जैसे मिल्क का, तो वीट एंड मिल्क ये दोनों, तो ये गुड्स का रूप देते हैं रॉ मटेरियल को, अपनी पैकिंग लेबल जो भी लगाते हैं, वो मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था। इसके बाद बात आती है डिस्ट्रीब्यूशन की। तो डिस्ट्रीब्यूशन जो आपका लास्ट पॉइंट है या लास्ट सेक्टर है, वो सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है आपके टेरिटरीज, जिसको हम सर्विस सेक्टर भी बोल सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग, primary या natural, natural sector, manufacturing sector और सर्विस सेक्टर। ओके, सो ये मैंने आपको बता दिया था। स्टोर्स या स्टोर रूम्स यानी वेयर हाउस जिसे हम बोलते हैं, public convey, public telephones, transportation, others facility, और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं, सर्विसेज हैं, तो इतना हमें डीप में नहीं जाना है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको ये first part sector of the Indian economy जो सेकंड चैप्टर है आपका इकोनॉमिक्स का 10th क्लास में आपको पसंद आया होगा। आप प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और कमेंट्स के माध्यम से प्लीज़ मुझे ज़रूर बताते रहिएगा कि आपको किस टॉपिक्स के बारे में जानना है। और इससे पहले भी मेरी सारी वीडियोस हैं, उसे आप ज़रूर शेयर लाइक करिए। सो बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।